जहेद में कुछ विटामिन, बेनरल्स, अमीनो आइसेड और कुछ एंटि आक्सिडेंट, एंजाइम्स होते हैं जो कि हमारी स्किन को डिप्ली कीलिन करने में हमारी मदद करते हैं लोग अपने चेहरे को निखालने के लिए क्या क्या उपाई नहीं करते हैं महिंगे महिंगे ब्यूटी प्रोड़क्ट खरीद कर हमारे पैसे बहुत सारे वेस्ट हो जाते हैं लेकिन आपको इससे कोई खास फाइदा नहीं होता है आप इन प्रोड़क्ट को ध्यान से देखेंगे तो इसमें कुछ सबजी और मसाले और फलो के तत्व होते हैं जो किना के बराबर होते हैं जिससे आपको कोई भी फाइदा नहीं मिलता है आईए आज मैं आपको बताती हूँ कुछ ऐसे फेस्पेक के बारे में जिसे लगा कर आपकी स्किन तो गलो करेगी ही साथ ही आपके पेसे भी बच जाएंगे हमारा पहला फेस्पेक है शहद और निम्बू के रस का फेस्पेक इस फेस्पेक के लिए आपको एक चम्मश शहद और तीन से चार बुंदे निम्बू के जूस की मिलाना है इन दोनों का पेस्ट बनाकर आपको अपने फेस पर 20 मिनिट के लिए लगा रहने दे 20 मिनिट के बाद में आप इसे दोलीजिए निम्बू का रस आपके स्किन को सवेधन शिल बनाता है इसलिए जब भी आप घर से बहार निकले दूप में तो आप संस्क्रिम लगा कर ही निकलें और जब भी आप कोई भी फेस पेक अपने फेस पर ट्राय करते हैं तो पहले इसे पेज टेस्ट जरूर कर लीजिए इस फेस पेक का उप्योग करने से आपके चेहरे पर ना की ग्लो आता है बलकि आपके पिंपल्स की समस्या से भी आपको छुटकारा मिलता है हमारा दूसरा फेस पेक है एलो विरा जेल निम्बू का जूस और शेहत का फेस पेक एलो विरा जेल हमारी स्किन पर होने वाले पिंपल्स की समस्या से हमें छुटकारा दिलाता है और इसे यदि निम्बू और शहेद के साथ मिक्स करके लगाया जाए तो हमारे चेहरे पर एक instant glow भी हमें देता है एलो विरा जेल हमारी स्किन को मोशराइस भी करने में हमारी मदद करता है इसके लिए आपको दो चम्मच एलो विरा जेल एक चम्मच निम्बू का रस और एक चम्मच शहेद इन तीनों को मिक्स करके 15 मिनिट तक अपने चेहरे पर लगा कर रखें 15 मिनिट के बाद में इसे आप पानी की मदद से दो लीजिए हमारा तीसरा फेस पेक है टमाटर और मुलताने मिट्टी का फेस पेक टमाटर में लाइकोपिन होता है जो हमारी स्किन को संद बन की प्रोबलम से बचाता है मुलतानी मिट्टी में तचा को साफ करने वाले गुंड भी पाए जाते हैं ये तचा को चमकदर बनाने में हमारी मदद करते हैं इसके लिए दो चमश मुलतानी मिट्टी और एक चमश टमाटर का रस इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके एक पेक तयार करना है और इस पेक को आप 20 मिट तक अपने चेहरे पर लगा रहने दे इसे हलका ड्राइ होने के बाद में आप साफ पानी की मदद से इसे धो लिजिए यदि आपकी स्किन सेंस्टिव है तो आप इसका भी पेज टेस्ट जरूर कीजिएगा यह थे मेरे कुछ Instant Glow Face Pake यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि मेरी नहीं आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंस सके थेंक्स पॉर वाचिंग